हेलो फ्रेंज मेरे चैनल पर आपका स्वागत है आज में चिली पनीर बना रही हूं जिसे बनाना बहुत ही आशान है अब बिल्कुल आशान तरीके से बनकर तयार होती है तो चलते हैं रेसिपी की तरफ इसके लिए मैं दो थोड़े मीडियम साइज का प्याज लिए हूं एक टमाटर दो शिमला मिर्च एक इंचा द्रग का टुकरा साथ से आठ लशुन की कल्यां है और दो हरी मिर्च इंस अभी को बिल्कुल बारिक बारिक काट लेंगे सबजी को आप जितना बारिक काटेंगे आपकी पनीर चिली उतनी अच्छी बनेगी और यह 500 ग्राम पनीर है मार्केट वाला पनीर उसके बाद मैं और यह हैं कॉंफ का दो मश कॉं इसमिस माण और तो को उसके बाद इन दोनों को अच्छे से मिक्स करागए हूं हुद 있다 के दोनों को गुग कर लेंगे उसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगी थोडा सवात के अनउसार यहां पर में पनीर को इसमें कोट करूंगी इसलिए पर थोड़ी सी नमक कायूच कर रही हूं को कि उसके बाद एक एक पनीर के चोप इस तरह से कॉनफलोर अए ई सप्थिन्स बमेंगे डालकर इसको इस सूखा इस कोट कर लेंगे कि ऐद एक पानी नहीं डालने की ज़रत है वस इस प्स्थटही कोट कर लेंगे इस से फिश्टहर सें मची हेल्फ, इस तरह से, हलके हांथों से ईसे μिक्स कर लेंंगेfour जो तक में पीकट में एक ही कर लें, बसका हिस तरह से करके ऊसके बद इसको निकाल के रख ले आज पनीर को मैं डीप फ़्रह नहीं करोंगी इससे सेलो फृए करोंगी इसलिए मैं इसमें सूखे मैदे और Mosswar का यूच किया है अगर आप डीप फ्राए करें तो इसमें थोरा सब lets घ्लका पानी मिक्स करके अउसके बाद इसमें कोटिंग करें, तो देखे, सारे पनीर को अच्छे से कोट कर ली हूँ, कौन फ्लोर और मैदे की गोल में, उसके बाद कराई गैस पे चरहा दी, गैस ओन कर ली हूँ, और इसमें थोड़ा रिफाइन डाल दी हूँ, उसके बाद एक ही करके पनीर के टुक्रे को रिफाइन में, इस तरह से डाल देंगे, बिल्कुल आराम से डालें, और इसको इस तरह से थोड़ी दिर के लिए छोड़ देंगे, एक मिट के बाद ही से पलटेंगे, तो इस तरह से इसको shallow fry कर लेंगे हम लोग तो देखिए इसको इस तरह से अच्छे से इस तरह से बहुत ही आसानी से हो जाता है इस shallow fry और जो हमारी पनीर चिली बनती है बहुत ही अच्छी इस रेशिपी में मैं ज्यादा तेल का यूज नहीं की हूँ इसलिए मैं इस पनीर को shallow fry कर रही हूँ आप चाहें तो आप deep fry भी कर सकते हैं तो इस तरह से थोड़ा और बचा हुआ था तो उसे भी दूसरी बार में इस तरह से shallow fry कर ली हूँ उसके बाद सभी को निकाल लेते हैं उसके बाद थोड़ा और तेल डाल दी हूँ इसमें क्योंकि बहुत ही कम था तो एक चमच और तेल डाल दी उसके बाद हरी मिर्ष डाल दी हूँ और लहशुन की कल्या जिसे बारी काट कर रखी थी और आद राकीन सभी को डाल कर ब्राउन होने देंगे जब तक ब्राउन नहीं होता तब तक इसमें अभी नहीं डालेंगे कुछ भी जब अच्छी तरह से ब्राउन हो जाएगा उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे देखे ब्राउन हो गया है तो अब इसमें प्याज डाल देते हैं प्याज और सिम्ला तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब का बेल आइकन बटन जरूर प्रेश करें ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नॉटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सकें तो देखिए यह टमाटर डाल आप चाहें तो टमाटर डाले यह दू तो स्किप दी हौिए पर मने डाल रही। इससे वहत ही अच्छा टेस्ट आता है तो टमाटर भी डाल दी हूँआ और अछे से शौंट हो गया है तो अब इसमें शौस डाल देते हैं एक चमग सोय शौस आज दो चम चमच चीली सौस अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ा ज्यादा डाल दें तो दो चमच चीली सॉस डाल के उसके बाद इसमें ट्रमेटो केचप डालेंगे एक चमच बेनेगर डाली हूं उसके बाद तीन चमच ट्रमेटो केचप डाल रही हूं तीन चम्मर्ट टर्मेटो केचप डाल कर अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे तो अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ, उसके बाद इसमें हमने जो कौन फ्लोर और मैदे का जो मिसरन रखा था, उसी में थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से घोल लेंगे, उसके बाद इसमें डाल देंगे, ताकि हमारी जो गरेवी बने वो गाडी बनेगी, तो इसमे हमें पानी डाल करके, देखे पानी डाल देती हूं, तो अभी थोरा ही पानी डालेंगे और इसको इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, एक बार में ज्यादा पानी डालें, थोरा पानी डाल कर अच्छी से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसमें एक गिलास और पानी तो इसमें पानी थोड़ा और लगेगा तो अभी एक दो गिलास पानी और डालोंगी क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है इसलिए लो फ्लेम पर ही इस तरह से घोल डाले और उसके बाद इसमें पानी डाल दें तो पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसमें पूरी रेशिपी में तीन गिलास पानी का यूच की हूँ तो थोड़ा और डाले थी मैं उसके बाद डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको उबलने देंगे पांच मिन तक जब ये अच्छी तरह से उबलेगा उसके बाद ही इसमें मैं पनीर डालूंगे. तो अच्छी तरह से इसको उबलने देते हैं. तो ये रेस्पी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तयार होती है, तो एक बार ज़रूर आपी ट्राय करें. तो देखिए, अब ये उबलने लगा है, बहुत ही जल्दी गाढ़ा भी होने लगता है ये, क्योंकि हमने कॉन फ्लोर और मैदे का घूल डाला है इसलिए, देखिए, अब ये अच्छी तरह से उबल रहा है, तो अच्छी तरह से देखिए, उबलने लगा है, उसके बाद अब इसमें हमने जो पनीर को तो पनीर के साथ भी पांच मेंट उबा लेंगे, ऑची तरह से उबलने देते हैं, देख सकते हैं आप लोग बहुत ये टीष्टी पनीर चिली बनकर तयार है, यह चिली पनीर, तो इसी तरह से आप भी अपने घर पर बनाईए, कमेंट का जरूर बताएं कि आपको रेस्पी कैसी लगी फिलीज वीडियो को फूल बाच किया करें तो देखिए हमारी पनीज चिली बनकर तयार है तो अब इसकी प्लेटिंग करते हैं तो देखिए बहुत ही टेस्टी बहुत ही डिलेशियस पनीज चिली बनकर तयार हुए इ इसी के साथ भी सर्फ करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वाचिंग,